लता मंगेशकर अब इस दुनिया में नहीं है। इसको लेकर फिल्म इंडस्ट्री नहीं, साहित्यकार भी बहुत ही दुखी हैं। हम इस वक्त अयोध्या में हैं, जहां साहित्यकार यतींद्र मोहन मिश्र से खास बातचीत में उन्होंने इस लता सुर गाथा और उनके जो संबंध रहे हैं उसके बाद उसके बारे में उन्होंने विस्तार से बताया है।
मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है कि एक संगीत रसिक के तौर पर मैं लता जी के जीवन में आया और उन्होंने मेरा चुनाव किया और मैं उन पर किताब लिख सका। लेकिन मुझे हमेशा लगता है कि मैं सौभाग्यशाली था कि उनका समय और उनका प्यार मिला। मुझसे ज़्यादा बड़े अतिरेकी प्रशंसक उन पर शोध करने वाले देश भर में, विदेशों में फैले होंगे। शायद वो कभी मिल ना पाए लता जी से और अब तो नहीं मिल सकते, अब वो जीवन में नहीं है। मैं सिर्फ यही कह सकता हूँ कि उनका प्यार था और उन सभी श्रोताओं, दर्शकों, उनके प्रशंसकों के प्रतिनिधि के तौर पर मैं उनके सम्मुख जा पाया। मैं कोई ऐसा व्यक्ति नहीं हूँ कि आधिकारिक टिप्पणी कर सकूँ कि लता जी में ऐसा क्या था जो मेरे हवाले से दुनिया को बताया जाए। मैं भी एक ऐसा ही सामान्य प्रशंसक हूँ जैसे आप हैं या भारत का दूसरा कोई भी व्यक्ति है। आज़ाद भारत की वो सबसे बड़ी सांस्कृतिक पहचान थी और एक तरह से कहा जाए तो हिंदुस्तान की आवाज़ थी। उन्होंने देश की आज़ादी के साथ अपने जीवन संघर्ष को, अपना करियर शुरू किया और आज हम जब 75वीं वर्षगांठ मना रहे हैं तो लता जी के करियर के भी 75 वर्ष पूरे होते हैं। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में जब उन्होंने कदम रखा तो ये शरीफ घर की लड़कियों के लिए इज्जत की निगाह से नहीं देखा जाता था। उन्होंने ये सुनिश्चित किया कि अच्छे घरों की लड़कियां, मध्यवर्गीय घरों की लड़कियां भी आकर के अपना मुकाम बना सकती हैं, अपनी शर्तों पे जी सकती हैं। आज़ाद भारत का जो स्वप्न है, जो स्त्री की आकांक्षा, उसकी मुक्ति का जो स्वप्न है, लता मंगेशकर उसमें चार चांद लगाती हैं, अपनी उपस्थिति से चार चांद लगाती हैं। और वो ऐसी गायिका हैं कि अपनी भावप्रवण गायकी से देश के पहले प्रधानमंत्री की आंखों में आंसू ला देती हैं। ऐ मेरे वतन के लोगों गाने वाली महिला, अल्लाह तेरो नाम ईश्वर तेरो नाम गाने वाली महिला, दुनिया में हम आए हैं तो जीना ही पड़ेगा, जीवन है अगर जहर तो पीना ही पड़ेगा गाने वाली महिला, महाराष्ट्र के घर घर में गाया जाने वाला सड़ा का गाना सुबह का, घनश्याम सुंदरा श्रीधरा अरुणोदय झाला, लता मंगेशकर संभव करती हैं। लता मंगेशकर ही आपको आपकी सांस्कृतिक पहचान देती हैं। जब वो मीराबाई के भजन गाती हैं, जब वो गीता गाती हैं, ज्ञानेश्वरी गाती हैं, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो गाती हैं, पंडित भीमसेन जोशी के साथ गाती हैं राम का गुणगान करिए। तो मैं क्या कहूँ, वो न भूतो न भविष्यति लता मंगेशकर जैसा करिश्मा, लता मंगेशकर जैसे उपस्थिति, लता मंगेशकर जैसा जादू, लता मंगेशकर जैसा तिलिस्म, लता मंगेशकर जैसी उपस्थिति, लता मंगेशकर जैसा किरदार होना मुश्किल है।
तो कहीं ना कहीं लता मंगेशकर खोकर आज पूरा देश प्रभावित है और लोग इस क्षण को याद कर रहे हैं। अयोध्या से Prabhasakshi के लिए।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।